हेलो गाइज वेलकम टू भेट अगेडमी गाइज इस वीडियो सिरीज में हम चैप्टर कार्बनेंट्स कंपाउंड से कोश्चन्स करने वाले हैं जो लास्ट एंट्रेंस एक्जाम में आ चुके हैं गाइज यह कोश्चन्स वो हैं जो आपके एम्यू जामिया और जे से गाइज हम हर कोंसेप्ट के लिए करने कोशिस करेंगे ठीक है अब फर्स्ट कोश्चन देखता है गाइज अब कोवेलेंट बॉन्ट इस फॉर्म बाइज कोवेलेंट बॉन्ट किस तरीके से बनता है फर्स्ट ऑप्शन दिया गए है complete transfer of electrons जब electrons का transfer totally हो जाता है वन गाइज सबसे पहले कोवेलेंट बॉन्ट समझते हैं क्या होता है कोवेलेंट बॉन्ट गाइज वह बॉन्ट होता है जो बॉन्ट शेरिंग से बनता है दो elements के बीच में जब दो elements अपने electron की sharing करते हैं अब sharing ही क्यों करते हैं क्योंकि नहीं तो वह electron ले सकते हैं नहीं वह electron बनता है, single बनता है, double बनता है, triple बनता है, ठीक है, इसलिए दोनों elements को electron देने पड़ते हैं, अपने shared pair electrons देने पड़ते हैं, माल लीजिए एक-एक electron इसको देना पड़ रहा है, ठीक है, sharing के लिए, ये single bond तब बनाएगा, तो इसलिए हम कह सकते हैं, इस cancer क्या होगा, mutual sharing of electrons, दो को अपने electrons की sharing करनी पड़ेगी, अब next question आता है, carbon forms large number of compounds, carbon large number of compounds क्यों बनाता है, ठीक है, पहला option है guys, tetra valency, tetra valency का मतलब होता है, carbon के पास जो है, 4 electrons होता है guys, outermost cell में, carbon का atomic number होता है, 6, इसका electronic configuration होता है, 2,4, क्योंकि इसकी outermost cell में, 4 electrons होते हैं, इसलिए इसको कहता है, tetra valency का मतलब होता है गाई Hunting, valency electrons, कितने है, outermost cell में, outermost cell का मतलब होता है, सबसे भारवाली cell, धीक है, इसकी outermost cell में, चार इलेक्ट्रोन हैं इसलिए टेट्रावलेंसी की वज़े से अब इसके पास चार इलेक्ट्रोन हैं इसलिए चार अलग-अलग element के साथ compound बना सकता है ऐसे ही chain बनती जाती है ये तो बात सही है ये first option सही है अब और option चेक करते हैं catination गाइस catination वो ability होती है carbon की जिस वज तरीके से वह bond बनाता है ठीक है तो यह भी सही है थर्ड ओप्शन होता है जिनका molecular formula same होता है और structures जो है different होता है तो ABC गाइस तीनों सही है तो इसका answer क्या हो जाएगा all of these अब third question दिया गया है which of the following elements forms only covalent bonds कौन से ऐसे elements हैं जो सिर्फ covalent bond ही बनाते हैं ठीक है मतलब सिर्फ covalent bond ही बनाते हैं तो एक इसका last option इसको आप जो है कि इसका answer carbon होगा क्यों carbon ही ऐसा element है जो आपका जो है क्या बनाता है इन चारों में से covalent bond ठीक है सिर्फ covalent bond बनाता है और possible questions क्या हो सकते हैं guys इस topic पे देख लिए कि carbon की valency outermost cell में कितने electron हो सकता है ठीक है इस तरह ही question इस topic पे है ठीक है नेक्स question देखते हैं गाइस यह दोनों questions हैं यह allotrops की ओपर बेज़ते हैं सबसे पहले मैं allotrops बता देता हूं क्या होते हैं गाइस allotrops वो होते हैं जब कोई element दो या तू अलग form में exist करता हैं ठीक है उनको allotrops होते हैं अब जो तीन जो दो common allotrops हमें पता हैं carbon की carbon जो है diamond में exist करता है और ताइबंड की form exist करता है और graphite उसकी बद मिंसल फूलवें उसकी special type of form होती यह फुल रीन्स की, तो तीन तरह की हो गई हमारे पास diamond, graphite और फुल रीन्स, ठीक है, अब यह allotrophs है, यह तीनो जो है carbon से ही बनी होती है, इनकी कुछ characteristics देख लेते हैं, यह सब तीनो carbon की ही बनी होती है, ठीक है, अगर आप इनको तीनों को है, क्योंकि इनकी structures अलग होती है, ठीक है, और गाइस, यह chemically जो है, अब same react करेंगे, यह अलग react करेंगे, simple सी बात है, same react करेंगे, ठीक है, क्योंकि carbon है तीनों, symbol है, अब यह हमें देखना है, इसी चीज़ को समझने के बाद हमें इन questions के answer देना है, consider the following statements about graphite and diamond, अब यहां पर diamond और graphite के बारे हम बात की गई है, पहला है, the electronic configuration are different, sorry different है, the electronic configurations are different, कि उनकी electronic configuration different होगी, एक बात सोचे गई, जब graphite भी carbon से बना है, और diamond भी carbon से बना है, तो क्या उनकी electronic configuration different हो सकती है, नहीं, carbon के outer motion में 4 electrons होते हैं, और यह भी outer motion में 4 electrons होते हैं, टूपोमाफोनिक की electronic configuration होने वाली है, ठीक है, फिर second कहा गया है, they have identical chemical properties, हाँ, दोनों carbon से बने हैं, तो दोनों, symbol सी बात है, carbon बना है, दोनों carbon महरत दोनों सेम होगे, इसलिए chemical properties सेम होगी, और दूसरे elements से, सेम तरीके से react करेंगे, दियर atoms are bounded to each other differently, guys, इसका मतलब यह है कि उनके atoms अलग-अलग तरीके से bound किये गए हैं, उनका guys structure अलग होता है, ठीक है, जो grey fight है, उसके structures होते हैं, flat like structures, ठीक है, hexagon की form में attach होते हैं, और sheets के तरह attach होते हैं, उनके बीच में कुछ weak forces होते हैं, interval forces, diamond के बीच में diamond जो है, चार अपने carbon से test होता है, tetrahedral की shape में, तो हाँ, इनके structures जो हैं, अलग होते हैं, कोई भी confusion नहीं हो, हमारी videos देख लेंगे, पूरो detail में दी गई है, ठीक है guys, तो इसका answer क्या हो इसका B और C, ठीक है, इसका answer क्या है, C answer है, इसका B और C, अब next question कहा गया है, which of the following is not an allotropic form of carbon, कौन सी allotropic form नहीं है carbon की, तो diamond होती है, graphite होती है, full green होती है, देखते हैं उन से लग कौन सी है, fluorine, तो यह है इसका answer, fluorine नहीं होती है guys, इस तरह के questions आ सकते हैं, graphite और diamond पे भी, अब next question यह भी पूछ सकते हैं, possible question है कि graphite conductor होता है, diamond conductor होता है, क्योंकि उसके बीच में weak forces होता है, इसी लिए electrons आपके available हो सकते हैं, और आपको graphite hard होता है, तो diamond hard होता है, तो यह तो guys, यह सारे questions आपके hydrocarbons में हैं, hydrocarbons में guys, तीन series होती है, elkin, elkin और elkin, ठीक है, उसमें elkin, elkin और elkin series में, तीनों series को हम home longer series भी बोलता है, सबसे पहले हम इनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, guys, जो elkin series होती है, और elkin, और elkin, elkin series बनती है, जब carbon carbon के बीच में single bond है, ठीक है, और elkin बनती है, जब carbon carbon के बीच में double bond है, और यह triple bond के लिए होती है, इसका general formula होता है, cn h2n plus 2, इसका होता है, cn h2n, और इसका होता है, cn h2n minus 2, यह आपको याद रखना है, guys, बहुत-बहुत-बहुत important है, ठीक है, और इसमें आप एक और चीज़ देख सकते हो, इसका जो first member होता है, elkin series का, होता है, होता है, guys, methane, इसका first member ethene होता है, guys, और इसका first member ethine होता है, अब questions देखते हैं, अपने count the number of single covalent bonds in ethene, ethene में आपको covalent bonds बताने हैं, कितने होता है, इतका मतलब होता है, guys, 2 carbon, और n है, इसके बीच में single bond है, बाद में हम carbon के maximum bonds होता है, होता है, चार, तो carbon के पास एक bond है, हम चार पूरे करने के लिए, इसके पास hydrogen लगाते हैं, hydrogen, hydrocarbons है, इसके लिए carbon और hydrogen के साथ, इस carbon के पास भी एकता है, इसके लिए होता है, अब हम bonds count करते हैं, कि कितने हैं bond, one, two, three, four, five, six, seven, तो ethane के अंदर guys seven bond होता है, ठीक है, अगर यह आपको structure उनके बीच में single bond क्योंकि प्रोपेन है, इस carbon के वालेंसी पूरी करेंगे, तो guys इसके लिए पास कितने bond है, single, तीन और आ जाएंगे, hydrogen की साथ, और इस carbon के पास दो bond है, one, two, तो दो और आ जाएंगे hydrogen की साथ, और इसके पास एक bond है, तो तीन hydrogen, इसके पास देखेंगे, अब कितने bond होगे, total, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, तो प्रोपेन के पास 10 bond होता है, इस तरीके से आप किसी भी question आखता है, propane, butane, तो आप उसमें पता सकते हैं, कितने bonds होते हैं, अब next question देखते हैं, select the hydrocarbons, which are members of same homologous series, हमें वो hydrocarbon select करने हैं, जो same homologous series के होते हैं, अब same homologous series मतलब, alkane, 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 क्योंकि यहां पर और कोई, आपका function group नहीं है, इसलिए, अब यहां पर, इनको जो है, alkane को देखने के लिए, simple से trick बताता हूँ, alkane को आप कैसे बता सकते हो, सिर्फ formula देखने के बाद, सुन येगा ध्यान से, carbon के जितने आपके atom होते हैं, ठीक है, जितने carbon के atom है, माल लीजे, four atom है, तो hydrogen के carbon के double और दो ज्यादा होंगे, मतलब carbon के कितने हैं, चार, hydrogen के कितने होंगे आपके पास, four का double क्या होता है, eight plus two add कर दिए, ten, तो c4s10, इस तरीके से आप जो है, alkane का बता सकते हैं, वरना आप जो है formula भी put formula से भी check कर सकते हैं, cns2n plus two, अगर ये formula verify कर रहा है, तो लेकिन ये थोड़ा आप जो है time consume हो जाएगा, क्योंकि टेस्ट में आपको limited time में करना होता है, इससे आपका जो है, दो से तीन सेकंड में question हो जाएगा, alkyne के लिए क्या होता है, carbon के जितने atom है, चार है, तो hydrogen के उसके double होता है, बस, alkyne के बहुत असान है, जितने मान लीज़े carbon के चार है, तो hydrogen के कितने हो जाएगा, और alkyne के लिए carbon के जितने हैं, जैसे मान लीज़े चार है, तो hydrogen के उसके double 8 और 2 minus, ठीक है, c4, h6 इसके लिए बन जाएगा, इस तरीके से हमें यहाँ पर देखना है, अब जो same हो में लोगा series की होंगे, तो उनका pattern सेम होगा, alkyne के है तो वो double होंगे, अगर alkyne के लिए है तो double में से 2 minus हो जाएंगे, और अगर आपके alkyne के है तो double plus 2 हो जाएंगे, फर्स देखते हैं, c8s16, जितने carbon के atom है, उसका double hydrogen आ रहा है, तो मतलब यह alkyne series का member है, यहाँ पर पूशा हो गया by chance, लेकिन मान लिए और भी चेक कर लेते हैं, यह c5s10 है, जितने carbon के element है, उसके double hydrogen के है, और यहाँ पर जितने 7 है, तो double minus 2 है, यह alkyne का member है, यह alkyne का है, तो यह नों नहीं हो सकते हैं, यहाँ पर c7s2l, फिर वो ही alkyne का आ गया है, और यह alkyne का है, 4 का double 8 plus 2, यह alkyne का है, यह भी नहीं है, तो आपका option कौन सा था सही, first option सही है, which of the fall, आपको check नहीं करने है, तिनों के लिए, चार option है, अगर यहाँ पर 9 of these दिया हो, होता, यह और कोई option होता, कि 2 of the above, A or C, या B or D, तब आप check कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर क्योंकि अलग-अलग options है, तो आपको यह सिर्फ पहला ही सही था, मैंने इसलिए बताया थाकि आपको यह समझ में जाए, which of the following open shape compounds can have double bond, किन के पास double bond हो सकता है, अब आपको पता है, double bond जो है, alkyne series के लिए, जितने carbon atom है, hydrogen उसके double होंगे, देख लेते हैं, C4, S10, 4 का double 10 नहीं है, sorry, 10 जो है, 4 का double नही है, तो यह नहीं है, 5 और 8 डबल नहीं है, तो यह नहीं है, 6 और 14 डबल नहीं है, नहीं है, 5 और 10 डबल है, तो यह है, सिर्फ आपको यह देखना है, जो जिसका, अगर hydrogen देना double है, carbon के, तो वो answer है, सिर्फ 5 सेइंड लगे हैं आपको, अब next देखना है, किसके पास triple bond हो सकत है, triple के लिए क्या देखता है, double minus 2, ठीक है, 2 है, 2 का double 4, plus 2 है, आप यह नहीं है, 3 और 4, 3 का double 6 minus 2, हाँ guys, यह हो गया है, ठीक है, answer आपको यह होगा, एक बार इनको भी check कर लोते हैं, 3 double 6 plus 2, यह नहीं है, 3 double 6, तो यह दर double है, यह भी नहीं है, तो guys, इस तरीके से आप questions हो सक सकते हैं आपके, और भी questions खुद बनाईए, जो questions अगर आते हैं आपके पास, please comment कीजेगा,